और पूरे देश में NRC के मामले में बवाल मचा हुआ है बीजेपी के दिगज खुले मंच से अलान करते नहीं थकते कि गुसपैटियों को बरदाश नहीं किया जाएगा लेकिन इस बीच राजिस्थान की हकीकत यह है कि यहां बांगनादेशी गुसपैटियों और रोहिंग् पूरी कर ली है अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि बीजेपी अपने ही स्टैंट पर कायम नहीं तो ग्रीव विभाक अब तक लगातार इस पर आमला करता है और जैपुर में हलाकि बांगलदेश्यों की और रोहिंग्या की यहां पर संख्या देखी गई है इसको लेकर परिवार इस शेत्र में रह रहे हैं वहीं जवाहर सलकी शेत्र की बात की जाये तो 28 परिवार यहां पर बंगलदेशी है तो राजसरकार गुसपैटियों को लेकर गंभीर होने की कोशिश की जाती है हर मंच पर खुले तोर पर इसको लेकर कहा जाता है लेकिन गंभीर नही यह इस बात का यहां पर कहीना कहीं सबूत है क्योंकि पुलिस ने जो दस्तावेज यहां पर दिये हैं गुस्पैटियों के उसको यहां पर कहीना कहीं निरस्त कर दिया गया है और इनको यहां पर वोट करने का अधिकार मिल गया है